तो गाइस किस तरीके से आप MongoDB को इंस्टॉल करोगे अपनी window 10 या 11, आप किसी भी कर सकते हो, प्रोसेस सबकी सेम ही होती है, ठीक है। तो इस वीडियो में देखने वाले MongoDB shell क्या होती है, MongoDB compass क्या होता है, किस तरीके से आप इसे इंस्टॉल करोगे। शेल में कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं वो भी यहाँ पर हम देखेंगे और आती क्यों है और उसे किस तरीके से आप फिक्स कर सकते हो। सर कंप्लीट आपको मैं MongoDB का इंस्टॉलेशन कराने वाला हूँ आपकी विंडो पर। विंडो चाहे आपकी कोई सी भी 10 हो या 11, आप दोनों में कर सकते हो, 7 में भी आप कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, वीडियो को पूरा देखना। सबसे पहले हम यहाँ पर MongoDB को डाउनलोड कर लेते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको अपना ब्राउजर ओपन करना और यहाँ पर टाइप करना है MongoDB community server, ठीक है, इंटर कर देना एंड यहाँ पर आपको फर्स्ट लिंक ओपन कर लेना। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, वहाँ से भी आप यहाँ पर आ सकते हो। जस्ट आपको नीचे आते रहना और नीचे आते रहना, यहाँ पर आपको दिख जाएगा, ठीक है। इसका लेटेस्ट वर्जन चल रहा है zero point seven point zero point eight, ठीक है, करंट वर्जन है ये। तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना, जैसे आप क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। हो चुका, मैंने कर लिया, मैं इसे पॉज कर देता हूँ, हमारा टाइम सेव हो जाएगा। तकरीबन ये five seven seven M B का होता है, ठीक है, और मैं इसे कैंसिल पर क्लिक कर देता हूँ। तो इसे इंस्टॉल करते हैं, आप कर लेना। तो इंस्टॉल करने के लिए आपको अपने डाउनलोड वाले फोल्डर के अंदर आना और यहाँ पर होगा MongoDB, इस तरीके से होगा, ठीक है। आपको इसे इस तरीके से कर लेना, नेक्स्ट पे क्लिक करना आपको। तो गाइस यहाँ पर आपको एक्सेप्ट पे क्लिक कर लेना और इसकी पॉलिसी को आपको पढ़ लेना है एंड इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है और इसके बाद आपको कंप्लीटली करना है तो कंप्लीट पे रहने देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है और इंस्टॉल पे क्लिक कर देना। तो ये इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। ये कुछ टाइम लेगा, कम से कम यहाँ पर ये आपका 10 से 15 मिनट, 20 मिनट या 30 मिनट भी ले सकता है और ये आपके सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन पर डिपेंड करता है कि कितना फास्ट है वो इसे इंस्टॉल कर पाती है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर 15 मिनट तो ज़रूर लेगा, इस चीज़ का आपको पेशेंस रखना है और अपने जो मोबाइल है वो अपना जो पीसी है उसे आप इंटरनेट से कनेक्ट रखना है, क्योंकि यहाँ पर जो MongoDB compass होगा वो डाउनलोड होकर इंस्टॉल होगा। तो आपको यहाँ पर अपने जो पीसी को कनेक्ट रखना। अगर आप अपने पीसी से इंटरनेट को कनेक्ट नहीं रखोगे तो यहाँ पर MongoDB compass नहीं होगा। MongoDB compass होता क्या, वो मैं चीज़ एक्सप्लेन कर दूंगा आगे जाके, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना कि अपने पीसी को इंटरनेट से कनेक्ट रखना। सो गाइस यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो चुकी है इसकी इंस्टॉलेशन। यहाँ पर फिनिश पे क्लिक करोगे तो आपका बाय डिफॉल्ट यहाँ पर MongoDB compass open हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, यहाँ से आप इसे इस तरीके से एग्जिट कर देना। MongoDB compass होता क्या, वो चीज़ मैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर देता हूँ, इस तरीके से कर देते हैं, ठीक है। तो देखो MongoDB compass हमारा होता है जिसमें हम ग्राफिकली यूज डेटाबेस को क्रिएट करते हैं, डिलीट करते हैं, वहाँ पर हम ग्राफिकली करते हैं। एक होती है Mongo shell जिसमें हम CMD के थ्रू करते हैं, कमांड के थ्रू, ठीक है, क्वेरी के थ्रू। तो जस्ट चलते हैं यहाँ पर। देखो अगर आपका MongoDB compass इस तरीके से भी यहाँ पर भी आ जाएगा। तो पहले इसका सेटअप कर लेते हैं, बाद में देखेंगे कि MongoDB compass काम कैसे करता है। थोड़ा सा मैं आपको बता दूंगा इसमें। और जस्ट आपको सबसे पहले अपने सी ड्राइव के अंदर आना है। सी ड्राइव के अंदर आने के बाद आपको यहाँ पर प्रोग्राम फाइल के अंदर आना है। यहाँ पर होगा MongoDB, ठीक है, नाम से फोल्डर क्रिएट हो गया होगा इस तरीके से। सर्वर के अंदर आना आपको और यहाँ पर 7.0 के अंदर आना है, बिन के अंदर आपको आना है और यहाँ पर आपको इसे इस तरीके से ये जो पाथ होता है ना, कंट्रोल सी करके कॉपी कर लेना है, ठीक है। यहाँ से कॉपी हो जाएगा पाथ ये।
कॉपी करने के बाद जैसे आपको करना है क्या, आपको यहाँ पर आना है और इन्वायरमेंट, ठीक है, यहाँ पर टाइप करना है, तो edit this system environment variables आ जाएगा, इसको आपको ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद यहाँ पर एनवायरनमेंट वेरिएबल्स होगा, इस पर आपको ओपन करना है। यहाँ पर आपको पाथ होगा, इस पर क्लिक करना और यहाँ पर आपको न्यू करना है, कंट्रोल we करके पाथ को पेस्ट कर देना, ओके पे क्लिक करना है, ओके पे क्लिक करना एंड ओके पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पर आपने कर दिया। अब पहले देख लेते हैं कि हम मोंगो जो कैंपस होता है ये क्या होता है। देखो आप यहाँ पे क्लिक करोगे ना तो मोंगो कैंपस ऑटोमेटिकली ओपन हो जाएगा, ठीक है। कनेक्ट पे क्लिक कर दोगे तो आप अपने डेटाबेस से कनेक्ट हो जाओगे, जैसे यहाँ पर देख सकते हो ये डेटाबेस है मोंगो कैंपस यहाँ पर, ठीक है। तो आप डेटाबेस से कनेक्ट हो गए। यहाँ पर आप कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो। यहाँ पर हमें बाय डिफॉल्ट तीन डेटाबेस मिले, एडमिन, कॉन्फ़िग एंड लोकल, ये आपको भी मिले होंगे। आप यहाँ पर कोई भी डेटाबेस इस यहाँ पर क्लिक करोगे और डेटाबेस का नाम रख दोगे, जैसे मैं रख देता हूँ कॉलेज, ठीक है, नाम से मैंने डेटाबेस रख दिया। कलेक्शन का नाम रख दोगे, यहाँ से मैं रख देता हूँ स्टूडेंट, स्टूडेंट्स और क्रिएट कर देंगे। तो जस्ट यहाँ पर जो भी काम करोगे आप ग्राफिकली करोगे, यहाँ पर डेटा को इंसर्ट कर सकते हो। तो इसे हमें डीपली, हम डीपली तो नहीं देखने वाले, ठीक है। इस तरीके से आप सारा काम कर सकते हो। यहाँ पर जो हमारा आ, ये जो, जो हमारा डॉक्यूमेंट्स होते हैं, ठीक है, कलेक्शन होते हैं, इसके अंदर हम डॉक्यूमेंट डालते हैं। जो डेटा होता है वो डॉक्यूमेंट्स की फील्ड में डालते हैं। स्ट्रक्चर जो होता है वो डॉक्यूमेंट्स की तरह होता है इसका। अगर आपको इसकी पूरी वीडियो देखनी है तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा, उसमें मैंने कंप्लीटली बताया कि किस तरीके से डेटाबेस को कम, मैंने कंप्लीट इसे कवर किया है, ठीक है, वहाँ से आप देख लेना इसको। तो इसमें ज़्यादा नहीं देखेंगे। अगर मुझे इसे डिलीट करना हुआ तो मैं जस्ट यहाँ पे क्लिक कर दूंगा और मुझसे ये कॉलेज कंफर्म करवाएगा, तो मैं कॉलेज करके इस तरीके से और जस्ट, ठीक है, कॉलेज करके ड्रॉप कर दूंगा, तो ये डेटाबेस डिलीट हो जाएगा। तो बेसिकली सारा काम आप यहाँ पर आप ग्राफिकली करते हो, तो ये ग्राफिकली यूज़ करते हैं हम इसे डेटाबेस में ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ पर कि मोंगो शेल क्या होती है, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स भी आती हैं। देखो आप सी एम डी ओपन कर सकते हो, कमांड प्रॉम्प्ट भी ओपन कर, सी एम डी, ठीक है, मैंने ये ओपन कर लिया। आप टर्मिनल को ओपन कर सकते हो या आप कमांड प्रॉम्प्ट को ओपन कर सकते हो। सी एम डी टाइप करूँगा तो यहाँ पर आ जाएगी। मैंने कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर ना मैं अगर मोंगो करूँगा तो मुझे यहाँ पर ये प्रॉब्लम देगा। देखो कहेगा कि Mongo is not recognise as a internal और एक्सटर्नल कमांड, ओपरेबल प्रोग्राम और बैच फाइल। ये कह रहा है कि मोंगो जो है वो कोई चीज़ है ही नहीं, तो जबकि हमने पाथ भी सेट कर दिया। तो यहाँ पर चलते हैं, इसमें प्रॉब्लम्स क्या आ रही है। देखो जस्ट मैं यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ इसको, ठीक है। देखो जस्ट, ठीक है, इस तरीके से कर लेता हूँ यहाँ पर, इस तरीके से। 5.0 के जो वर्जन थे ना, उससे कम या ज़्यादा में, तो उसमें क्या होता था, हमें एक मोंगो नाम से शेल मिलती थी, ठीक है। मोंगो डी क्या है, हमारा डीमन प्रोसेस है ये, ठीक है, सारी यही संभालता है। मोंगो क्या है, ये शेल है जिससे हम कमा एज अ मतलब क्वेरी के फॉर्म में काम करते हैं, अपने डेटाबेस के अंदर ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। mongodb कैंपस तो हमने देख लिया कि as a graphic user interface है, ठीक है, इसमें। और अब यहाँ पर 7.0 या 6.0, 6.0 में भी था ये, ठीक है। यहाँ पर हुआ क्या कि इन्होंने ना मोंगो का नाम चेंज कर दिया। देखो पहले हम करते थे मोंगो, इन्होंने क्या कर दिया, मोंगो मोंगो एसएच कर दिया। अब मोंगो एसएच तो कर दिया इन्होंने, और एक चीज़ और करी इन्होंने कि कभी कभी तो ये मोंगो एसएच दे देते हैं साथ में, और कभी कभी नहीं भी देते हैं। अब देखो यहाँ पर ना आपको चेक करना है कि हमारे मोंगो एसएच मिली है, ये शेल जो है वो मिली है नहीं मिली है। मोंगो तो आप भूल जाओ, मोंगो इन्होंने नाम चेंज कर दिया। यहाँ पर आपको टाइप करना है मोंगो।
S H. तो अब अगर ये कह देगा कि हाँ देखो इस नहीं मिली है, ठीक है, अगर आप यहाँ पर चेक करके देखते तो देखो यहाँ नहीं मिली है। आप अपने यहाँ पर जाकर भी चेक कर सकते हो, जैसे सी ड्राइव के अंदर जाओगे, प्रोग्राम्स फाइल के अंदर जाओगे और जस्ट ठीक है MongoDB के अंदर जाओगे, सर्वर के अंदर जाओगे, सेवन पॉइंट जीरो बिन के अंदर जाओगे, तो यहाँ पर आपको एक फाइल होगी Mongo S H dot E X E, नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, चेंज कर दिया उसे। अब देखो आपको आपको उसे मैनुअली करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि कभी कभी तो मिल जाती है ये। अगर आप सेवन पॉइंट जीरो में कुछ लेटेस्ट वर्जन देख रहे हो, जैसे सेवन पॉइंट नाइन देख रहे हो, मेरी वीडियो को थोड़ा बाद में देख रहे हो, तो उसमें कभी कभी आपको मिल जाती है, इसलिए आपको चेक करना है, यहाँ यहाँ पर टाइप करना मोंगो एस एच, अंदर जाकर भी चेक कर लेना। तो अब आपको इसका सेटअप कैसे करोगे, देखो जस्ट यहाँ पर आना आपको, आने के बाद जस्ट यहाँ पर आपको करना है मोंगो, मोंगो, ठीक है, मोंगो शेल डाउनलोड, ठीक है, इतना करना आपको। और यहाँ पे जाना है MongoDB shell, ठीक है, इस तरीके से इसे ओपन कर लेना, जस्ट नीचे आना और यहाँ पर आपको देखो इससे डाउनलोड कर लेना है। विंडो पे ये बाय डिफॉल्ट ही डिटेक्ट कर लेता है कि आपका ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है। जिप में डाउनलोड, जिप में डाउनलोड होगी, इसे डाउनलोड कर लेना। बहुत ही कम एमबी की होती है और जस्ट यहाँ पर हो रही है चालीस एम बी की है, तो मैं इसे होने देता हूँ। मेरी नेट इंटरनेट की स्पीड आई थिंक काफ़ी कम है, तो मैं थोड़ा सा वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ, ठीक है। आई थिंक हो चुकी है मेरी ये। और जस्ट से हम करेंगे क्या, देखो सबसे पहले ये जिप में डाउनलोड होगी तो इसे एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। एक्सट्रैक्ट में जस्ट यहाँ पर चलता हूँ, यहाँ पर चलेंगे और इसे डाउनलोड में है, ठीक है, यहाँ पर आ गई होगी। तो इस पर आप राइट क्लिक करोगे और एक्सट्रैक्ट ऑल पे क्लिक कर दोगे, ठीक है। यहाँ पर आपको एक्सट्रैक्ट पे क्लिक कर देना। जैसे एक्सट्रैक्ट पे क्लिक करोगे तो ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगी, एक फोल्डर क्रिएट करके देगी हमें, ठीक है, हो चुकी है। तो यहाँ पर जस्ट मुझे इसके फोल्डर के अंदर ही इसने पहुँचा दिया। यहाँ पर इस तरीके का आपको फोल्डर बन गया होगा, इसका आपको अंदर जाना है, मोंगो एस एच के अंदर जाना है और बिन के अंदर जाना है आपको। और यहाँ से ना ये देखो Mongo S H dot E X नाम की फाइल होगी, कंट्रोल एक्स करना है इसे। और इसके जो मोंगो होता है ना, ये कहता है कि आप इसका पाथ सेट करो, लेकिन आ, मैं आपको बता रहा हूँ कि पाथ सेट मत करो, ठीक है। आप कुछ नहीं करना, वहाँ से आपको कंट्रोल एक्स से उठा लेना है, ठीक है। या तो आप कॉपी कर सकते हो या आप इसे डायरेक्ट उठा भी सकते हो, ठीक है, इस तरीके से। या तो कॉपी कर लो आप इसे, ठीक है, यहाँ से, या फिर आप इसे कट ही कर लो, कोई इशू नहीं पड़ता, ठीक है। तो मैं इसे कट कर लेता हूँ, मुझे ज़रूरत भी नहीं पड़ने वाली बाद में। तो अगर पड़ेगी तो आप इसे यहाँ से दोबारा से कर लोगे, ये आपकी मोंगो एस एच वाली जो फाइल है इसे एक्सट्रैक्ट कर लोगे। तो यहाँ पर आपको विंडो सी के अंदर आना है, प्रोग्राम्स फाइल के अंदर आना आपको, और जस्ट आपको MongoDB के अंदर आना है, सर्वर के अंदर आना है, सेवन पॉइंट जीरो के अंदर आना, बिन के अंदर आना, यहाँ पर कंट्रोल we करके पेस्ट कर देना, कंटिन्यू पे क्लिक कर देना आपको, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आ जाएगी Mongo S H dot E X E. तो अब ये आपकी शेल हो चुकी है। अब आप ना इसे यूज़ कर सकते हो। देखो कैसे, मैं इसे यहाँ से काट देता हूँ। अब अपने कमांड प्रॉम्प्ट को मैं ओपन कर लेता हूँ, सी एम डी को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर अब मैं मोंगो करूँगा ना, मोंगो एस एच, देखो just Mongo S H enter करूँगा तो कहेगा देखो कनेक्ट हो जाएगा डेटाबेस से, ठीक है। यहाँ पर आप अपने ऑपरेशन परफॉर्म कर सकती हो, जैसे शो डेटाबेसेस हो गए, डेटाबेसेस, ठीक है, इंटर कर देंगे तो एडमिन कॉन्फ़िग लोकल, ठीक है, सारी चीज़ें यहाँ पर आपको आ जाएंगी, लोकल कॉन्फ़िग सब चीज़ें, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पर ऑपरेशन को परफॉर्म कर सकते हो, डेटा उसको क्रिएट कर सकते हो, कलेक्शन बना सकते हो, वो सारा कुछ यहाँ पर आप कर सकते हो। सो गाइज I think आपको कुछ प्रॉब्लम्स नहीं आई होगी, अगर कुछ प्रॉब्लम्स आई तो आप कमेंट कर सकते हो। और इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks watching guys.